Welcome back to Streamers. आज हम origami के बारे में, मतलब origami के साथ फिर से एक नया एक्सपेरिमेंट करेंगे। हाँ, तो आपको शायद बैकग्राउंड में कुछ ऐसा नज़र आ रहा हो जो origami का हो। नज़र आया क्या? नहीं आया? आ गया, आ गया तो अच्छी बात, नहीं आया तो ढेन टेरे टीरे री। ये है एक तितली, देख रहे हो? ची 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 ची। तो बेसिकली ये ऐसे बैठ सकती है, ऐसे जैसे हमने अटकाया हुआ था वैसे अटक भी सकती है। और इसके ऊपर ये एंटेना ज़रूर लगाना लास्ट में अलग से काट के, तो इसकी लुक और अच्छी आएगी। हाँ, तो चलो अब वीडियो देखो, ठीक है? तब तक मैं थोड़ा तितली से बात करती हूँ, ठीक है? सबसे पहले हम एक ऐसा स्क्वायर शेप का कागज़ लेंगे। हम उसको ऐसे जैसे हमने पहले बर्ड के लिए फोल्ड किया था ना, एक बार हॉरिजेंटली ऐसे, हाँ, और अच्छे से दबाइएगा, अच्छे से, एकदम अच्छे से, वरना क्रीज ढंग से नहीं बनेगी तो फोल्ड भी अच्छे से नहीं होगा। तो अब इसी को हम ऐसे फिर से फोल्ड करेंगे एक और क्रीज बनाने के लिए। देखो कैसे किया है। अरे रे रे, अरे दबा लो, दबाओ, वहीं से दबाना था। अरे क्यों खोल दिया? हाँ अब देखो, दबा दिया, दबा दिया, सुन लिया, सुन लिया, सुन लिया। देखो ऐसे ही दबाना है, ठीक है ना? ऐसे ही दबाओ रे, दबाओ, अच्छे से दबाओ। फिर अब हम खोलेंगे और अब आप देखो चार ऐसे लाइन, चार बक्से बन गए ना। अब इस बक्सों को और हम छोटे कर देंगे, ऐसे डायगोनल फोल्ड मारेंगे, आई मीन दबाएंगे, आई मीन बनाएंगे। हाँ मतलब हाँ, हर एक लैंग्वेज के हिंदी में हो गया है। हाँ हाँ परफेक्ट। देखो एकदम ऐसी वाली लाइन चाहिए हमें, ठीक है ना? अब हम फिर से एक और बार ऐसे मतलब फोल्ड करेंगे, प्रेस करेंगे और अच्छे से करेंगे, डायगोनल लाइंस आएंगी फिर। देखो देखो, क्या वो पेड़ है? नहीं, वो कागज है। हम्म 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 हाँ पता था, पुअर पीजे हो गया था। कोई नहीं, अब देखो क्या करेंगे। अब हम खोल के लाइनें निहारेंगे। आहा कितनी सुंदर डीप लाइन बनी है। हाँ अब वापस से हॉरिजॉन्टल फोल्ड करेंगे ऐसे। और अब गौर से देखिए, अब हम ट्रायंगल बनाएंगे, वो बड़ा वाला। अरे ये लाइन ढंग से नहीं बनी थी, फिर से बनाएंगे। और ऐसे उस ट्रायंगल के ऊपर ऐसे करके साइड से ले आएंगे। एकदम ध्यान से देखिएगा ये स्टेप, वरना आपकी तितली चिड़िया ना बन जाए। और पीछे वाली साइड से भी हम ऐसे ही करेंगे।
अब आप देखिए इसके नीचे की तरफ आपको ऐसे शेप नज़र आनी चाहिए। अगर ऐसी शेप है तो आप एकदम सही कर रहे हैं, तालियां। अच्छा अब देखिए ये जो बीच वाला है ना लाइन, उसके ऊपर हम ऐसे करके फोल्ड करेंगे, ठीक है ना। नज़र आ रहा हो तो ये देखो, मैं आपको समझाने के लिए ये लाइंस बनवा रहे हैं, मम्मी ने बना दी हैं। अब ऐसे फोल्ड करेंगे, अच्छे से दबाओ और अच्छे से दबाओ। देखो दूसरी साइड से भी हमने वैसे ही किया ना। पता है ये कौन सा हिस्सा है Butterfly का? नहीं पता आपको? नीचे वाले पंख हैं ये। अब देखो हम पीछे से ऐसे ऑपोजिट घुमा के ऐसे नीचे की तरफ कर लिए। अब इस वाले हिस्से को हम एक हिस्से को उठा रहे हैं, वो जो नीचे हमने अभी पंख बनाए थे वो नहीं उठाएंगे, और एकदम जितना हो सके उतना ऊपर लेके जाएंगे। थोड़ा एक्स्ट्रा मतलब आपको पुश करना पड़ेगा उस ऊपर वाले हिस्से को, तभी थोड़ा सा राउंडेड फिगर आएगा। ये देखिए, पर ये ध्यान रखें कि साइड फटने नहीं चाहिए। बेचारी चिड़िया, ओ बेचारी तितली के पंख ना फाड़िएगा। हाँ देखिए ऐसे दबा दीजिए, उसके बाद वो साइड से थोड़ा गोलाई आएगी ना ऐसे, तो उसको दबाना है। और ऊपर से ना ऐसे थोड़ी सी चोंच निकली होगी, चोंच की जैसे, उसको वापस घुमा के आप फोल्ड कर सकते हैं या ऐसे ही छोड़ सकते हैं, क्योंकि अगर आपने मेरे जैसे जो बाद में मैंने एंटेनाज लगाए हैं वो लगाना है तो वो बिना फोल्ड करे भी हो जाएंगे। हाँ, तितली की भी आंख बना सकते हैं। और ये आपकी तितली बन के तैयार है। ही।
ओ, आपने video देख भी ली इतनी जल्दी? अरे वाह जी वाह। अच्छा चलो, video देखने के लिए धन्यवाद। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाय।